हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज की इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं यूपी आईटीआई अनुदेशक भर्ती 2022 की जो कोर्ट केस का स्टेटस क्या है। ठीक है, तेरह जुलाई को आप लोगों को पता था, हालांकि सात जुलाई को ये डेट लगी हुई थी, लेकिन उसमें कुछ कमी के कारण तेरह जुलाई को उसको कर दिया गया। ठीक है, और तेरह जुलाई की कोर्ट केस का स्टेटस क्या है, Exam Date और परीक्षा कब होगी, पेट रहेगा या नहीं, इन सभी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और साथ में आपको नोटिफिकेशन जो ये पीडीएफ है Telegram Channel से मिल जाएगा, तो आप लोग Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा पीडीएफ के लिए। ठीक है, ये देखिए पेट को लेके जो कोर्ट में याचिकाएं डाली गई हैं उसको अभी तक दस सुनवाई हो चुकी है। ठीक है, यानी कि दस केस दस केस का स्टेटस यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो कि पहला यहाँ पे कोर्ट केस लगा था सत्रह फरवरी को ये लगाया गया था, जो ये डाला गया है। वैसे तो बहुत सारे केस डाले गए हैं, ठीक है, और इसको आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे फिर चौबीस तारीख को डाला गया है, फिर चार चार दो हज़ार बाईस को सुनवाई हुई है, फिर ग्यारह चार दो हज़ार बाईस को, फिर बीस चार दो हज़ार बाईस को, फिर छब्बीस चार दो हज़ार बाईस, फिर अठारह पाँच दो हज़ार बाईस, फिर सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस, फिर सात सात को लगी थी फाइनली, उसके बाद तेरह सात दो हज़ार बाईस यानी तेरह जुलाई को लगा था। ठीक है, उसकी हियरिंग की स्टेटस आ गई है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें साफ साफ लिखा गया है कि कोर्ट के स्टेटस में इस कोर्ट की सुनवाई नहीं हुई है, case is not on list. ठीक है, यानी कि इसमें आपको सुनवाई नहीं दिया किया गया है तेरह जुलाई को, तो इसके लिए अगली डेट भी अभी नहीं दिया गया है कि अब अगला डेट कितने तारीख को सुनवाई होगी। अगला डेट पे जब भी सुनवाई होता है तो हम आप लोगों से इन्फॉर्म कर देंगे। ठीक है, और साथ में मैं अपने Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ डेट जारी करवाने के लिए, तो यदि आप डेट जारी करवाना चाहते हैं तो Instagram सॉरी आप ट्विटर अकाउंट पे जाकर वो रिट्वीट कर सकते हैं, या सेम आप कॉपी पेस्ट करके अपना भी और क्या कर सकते हैं, टैग कर सकते हैं आलोक कुमार जी को, और साथ में जो इसके बॉडी यूपी ट्रिपल एस सी को कंडक्ट कराती है उन सभी को क्या कर सकते हैं आप रिट्वीट कर सकते हैं। तो आप ये काम करिए। ठीक है, परीक्षा की अभी कोई संभावना नहीं है। आप लोग जान रहे थे कि सत्रह जुलाई यानी कि जो आने वाला है पेपर अभी तक हो गया रहता, लेकिन सत्रह जुलाई को दूसरे पेपर होने के कारण अभी उसका डेट जारी नहीं किया गया है। अभी कब एग्ज़ाम होगा उसके सारे अपडेट इस चैनल के माध्यम से देता रहूँगा, तो आप लोग लास्ट तक बने रहेगा। और साथ में ये सारे कोर्ट के स्टेटस आप लोगों से मैं जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आता है आप लोगों से डिस्कस करता रहूँगा। अभी फ़िलहाल में तेरह जुलाई के बाद अगली डेट तेरह जुलाई को सुनवाई नहीं हो पाया है, तो अगली डेट मिलेगा। अगले डेट कब मिलेगा उसके बारे में मैं इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से दूंगा। उसके बाद सुनवाई में फाइनल रिजल्ट क्या आता है वो सभी भी हम डिस्कस करते हैं। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए बाय।